अस्तगफिरुल्लाह, कितने सवाल जवाब करता है ये बंदा मेरे से, कसम से, तौबा तौबा तौबा, बहुत बहुत।
पहले ही मैंने कहा, पहले ही मैंने कहा था ना कि मैं इन्हीं के मुंह से, मैं इन्हीं के मुंह से सुनना चाहता था कि मैं सब कुछ खुद ही करती हूँ।
लाहौल बिला कुवत, लाहौल बिला कुवत। आ गए हैं तो मैं
तो कभी उन्होंने ये नहीं कहा कि निशा आप बड़ी सुंदर हो, आप ज़रूर मॉडल बनोगी।
ये तो सारे ही बोलते हैं, ये तो मुझे भी पता है मैं सुंदर हूँ, <laughs> इसमें पूर्व बोलने वाली क्या बात है, सारे ही बोलते हैं मुझे।
अपने काम से मतलब
तो मेरे मैं टेंशन लेती नहीं, मैं टेंशन देती हूँ, मैं ले-, लेती नहीं हूँ किसी की टेंशन।
ये टेंशन देने वाली मॉडल है हमारी।
मैं नहीं टेंशन लेती, मैं टेंशन देती हूँ।
आ, शायद इन्हें पता थी कि लॉन्चिंग पे बहुत से लोग आएंगे और बर्थडे का गिफ्ट भी साथ-साथ दे के जाएंगे, इसीलिए
हाँ, ये, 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 यही बात है, यही, यही मैंने स्कीम लगाई थी। और क्या पता चल गया आपको? ऐसे नहीं चलेगा, आपको आना पड़ेगा वहाँ पे और गिफ्ट लेके आना पड़ेगा। अगर गिफ्ट नहीं लाओगे ना, मैं वैसे भी वो बाहर स्कैनर लगा दूंगी, जो जो गिफ्ट नहीं लाएगा वो गूगल पे कर देगा मेरे को, ठीक है
भाई। अगर आपने अब जन्मदिन की मुबारकबाद देने जाना है तो गिफ्ट भी साथ लेके जाना पड़ेगा।
हाँ, अगर गिफ्ट नहीं लाना है तो गूगल पे कर देना, मैं नंबर डाल दूंगी, कोई बात नहीं।
गूगल पे चल रहा है वैसे आपका?
हाँ, गूगल पे चल रहा है मेरा।
आज आपको जम्मू और कश्मीर की पहली फिल्म डायरेक्टर निशा गुप्ता जी से मिलाने जा रहे हैं, जो प्रोड्यूसर भी हैं, कोरियोग्राफर भी हैं, सिंगर भी हैं, स्क्रिप्ट राइटर भी हैं और कम उम्री में ही जो है इन्होंने काफ़ी नाम कमाया है। लगातार आपने भी इनके गाने वगैरह जो है वो ज़रूर सुने होंगे। मिलियंस में दिनों में ही इनके व्यूज़ जो है वो चले जाते हैं। इनसे हम बातचीत करते हैं। मैम, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है, आपने अपना जो कीमती वक्त दिया।
सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आपने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया, और उसके बाद हमारी जनता का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो हमें देख रहे हैं और सुन रहे हैं।
बिल्कुल मैम, सबसे पहला सवाल मेरा ये रहेगा जो जनता भी जानना चाहती है, अभी वीडियो को डाले हुए दिन कुछ दिन ही हुए होते हैं तो व्यूज़ जो है वो मिलियंस में पहुंच जाते हैं, क्या राज है इसका?
इसका राज पब्लिक ही है। पब्लिक प्यार ही मुझे इतना करती है कि व्यूज़ तो जाना ही है। हमारा सबसे पहले हमारा ये रहता है कि जब हमें पब्लिक प्यार करती है ना, तो फिर हमें काम करने का इतना मज़ा आता है ना, तो जब पब्लिक की सपोर्ट मिलती है फिर हम अच्छा काम करते हैं, तो व्यूज़ तो आने ही है।
बिल्कुल। मुझे ये बताएं कि अगर हम लड़कियों की बात करें, हमारे जम्मू और कश्मीर की बात करें तो इस फिल्म इंडस्ट्री की तरफ जो है उन्हें नहीं आने दिया जाता है, तो आपको कैसा सपोर्ट रहा घर वालों का और किस तरह से आपको ये शौक़ पैदा हुआ कि मुझे फिल्म इंडस्ट्री में ही काम करना है?
जी। जी देखिए, मुझे बचपन से ही शौक़ था। मैं स्कूल कॉलेज कहीं भी फंक्शन होते थे तो मैं सबसे पहले डांस या स्टेज पे मैं रहती थी। मुझे कभी भी किसी ने मना नहीं किया इन चीज़ों के लिए। मुझे सबसे पहले मुझे फैमिली का बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहा है, तो मैं अपनी मम्मा को thank you बोलना चाहती हूँ कि उन्होंने thank you मम्मा, मुझे आपने इतना सपोर्ट किया। और मैं बाकी पेरेंट्स को भी यही कहना चाहती हूँ कि लड़का हो या ल-, लड़की हो, कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता, तो इस फील्ड में कोई ऐसी गलत बात नहीं है। मैं उन्हीं लड़की के लिए ये प्रेरणा बनना चाहती हूँ कि जो कहते हैं कि फैशन लाइन जो अच्छी नहीं है, ये इंडस्ट्री अच्छी नहीं है, तो सिंपल तरीके से भी आप इस इंडस्ट्री में काम कर सकते हो, सूट पहन के भी मॉडलिंग कर सकते हो, सिंपल तरीके से भी। मैं बताती हूँ आपको कि फैमिली को क्या प्रॉब्लम होती है इस लाइन में आने के लिए, क्योंकि वो जो देखते हैं ना कि इसमें आप कुछ ऐसे ऐसे ड्रेसेस पहनने पड़ते हैं, तो ये सोचते हैं कि नहीं नहीं ये अच्छी बात नहीं है, इसलिए ये लाइन अच्छी नहीं है। तो मैं उन लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि छोटे छोटे कपड़े पहन के ही मॉडलिंग की जा सकती है, मॉडलिंग सिंपल रह के भी की जा सकती है। अगर आज मेरे मिलियंस में व्यू गए हैं तो कोई छोटे कपड़े पहन के नहीं गए हैं, यही सिंपल सूटों में ही मेरे मिलियंस में व्यू गए हैं। तो मुझे फैमिली का भी सपोर्ट रहा है, मेरे रिलेटिव्स का भी काफ़ी सपोर्ट रहा है।
बिल्कुल।
मेरे जो मामी जी हैं, जब मैं छोटी सी थी तो मेरी मामी जी मुझे पहले ही कहते थे तू मॉडलिंग क्यों नहीं करती। अक्सर देखा जाता है जैसे आप कह रहे हो कि मना किया जाता है, बट मेरी मामी जी मुझे स्टार्टिंग से ही कहती थी तू जब निशा बड़ी होगी ना तो मॉडल ज़रूर बनना। तो तब अब बचपन के अरमान भी जाग गए हैं। तो मैं
नहीं, कभी उन्होंने ये नहीं कहा कि निशा आप बड़ी सुंदर हो, आप ज़रूर मॉडल बनोगी?
ये तो सारे ही बोलते हैं, ये तो मुझे भी पता है मैं सुंदर हूँ, <laughs> इसमें पूर बोलने वाली क्या बात है, सारे ही बोलते हैं मुझे। तो मेरे मामा जी भी मुझे बड़ी सपोर्ट करते हैं, मेरी पूरी फैमिली मुझे बड़ा सपोर्ट करती है और रिश्तेदार भी सपोर्ट करते हैं।
बिल्कुल। अगर हम बात करें कितनी प्रॉब्लम्स जो है वो फेस करनी पड़ी हैं इस मुकाम तक पहुंचने के लिए?
देखिए, जब आपके अंदर हौसला आपका बुलंद होना तो प्रॉब्लम्स जितनी मर्जी आए आपको इग्नोर करना चाहिए। प्रॉब्लम्स किस चीज़ में नहीं आती, हर काम में प्रॉब्लम आती है, बट जिसको अपने मेहनत से आगे पहुंचना है ना, फिर वो सारी चीज़ों को आंख बंद कर, नक मुंह बंद करके पीछे छोड़ देना चाहिए। प्रॉब्लम्स आपको आएंगी हर जगह पे, उससे लड़ना कैसे है वो आपको सीखना है। प्रॉब्लम्स तो आती हैं।
कभी ताने वगैरह सुनने को मिले हैं कि निशा ये क्या कर रही हैं आप?
नहीं, ताने कभी किसी ने नहीं मारे मुझे। पब्लिक का इतना प्यार मिला है, फैमिली का सपोर्ट मिला है, रिश्तेदारों का इतना प्यार मिला है, तो ताने मुझे कभी किसी ने नहीं मारे। बाकी अगर सौ में से दो बोल भी देते हैं कुछ तो मुझे फ़र्क ही नहीं पड़ता, इतनी टेंशन कौन ले रहा है। <laughs> मैं लेती टेंशन, मैं टेंशन लेती नहीं, मैं टेंशन देती हूँ, मैं लेती नहीं हूँ किसी की टेंशन।
अपने काम से मतलब। ये टेंशन देने वाली मॉडल है हमारी।
मैं नहीं टेंशन लेती, मैं टेंशन देती हूँ।
आ, मैं मज़ीद ये भी जानना चाहूँगा आपसे कि अभी तक कितने प्रोजेक्ट्स आपके आए हैं?
जी, अभी तक एक साल में मेरे बीस पच्चीस प्रोजेक्ट आ चुके हैं एक साल में, तो अभी आगे भी काफ़ी सारे आने वाले।
एक साल में बीस पच्चीस प्रोजेक्ट्स?
जी, एक साल में बीस पच्चीस प्रोजेक्ट आ चुके हैं। अपनी कंपनी में भी मैंने किए हैं। मेरी अपने जो निशा प्रोडक्शन जम्मू मेरा अपना चैनल है, उसमें ही मेरे बीस सॉन्ग हैं और बाकी मैंने दूसरी कंपनी में भी किए हुए हैं। तो अभी भी मेरे काफ़ी प्रोजेक्ट आने वाले हैं जो पेंडिंग पड़े हुए हैं।
मतलब पहले से ही ये सोचा था कि किसी दूसरे को आगे जाने नहीं देना है, सारे काम खुद ही करने हैं, या दूसरों को भी कभी मौका देना है कि वो भी काम कर ले?
देखो, मैंने प्लेटफॉर्म ही अपना जो बनाया निशा प्रोडक्शन जम्मू, सबको मौका देने के लिए बनाया कि किसी को भी अपना टैलेंट आगे लाना है तो मुझसे संपर्क कर सकते हैं। बाकी अब जो मेरे अंदर खूबी है उसका मैं क्या कर सकती हूँ। अब मुझे अच्छा लगता है सारा काम करना तो मैं करती हूँ, और जिसको भी करना है तो वो मेरे से मिले।
बिल्कुल। नहीं, साल में बीस से पच्चीस प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं आपके, तो रेस्ट वगैरह कभी मिलता है मौका कि रेस्ट भी कर लें, थोड़ा सा आराम भी कर लें?
बहुत कम, रेस्ट का मौका बहुत कम मिलता है, क्योंकि यहाँ पे बात यह है कि यहाँ पे स्क्रिप्ट राइटर भी मैं खुद हूँ, डायरेक्टर भी मैं खुद हूँ, कोरियोग्राफर भी मैं खुद हूँ, मेकअप आर्टिस्ट भी अपनी खुद ही हूँ, मॉडल भी खुद ही हूँ और अपने सॉन्ग में अभी तक तो मेरा
यही तो मैं कह रहा था कि इन्होंने दूसरे को मौका नहीं देना है। अब इन्हीं के मुंह से आपने सुन लिया कि सब कुछ मैं खुद ही हूँ।
आज तक अस्तगफिरुल्लाह, कितने सवाल जवाब करता है ये बंदा मेरे से, कसम से, तौबा तौबा तौबा, बहुत बहुत।
पहले ही मैंने कहा, पहले ही मैंने कहा था ना कि मैं इन्हीं के मुंह से, मैं इन्हीं के मुंह से सुनना चाहता था कि मैं सब कुछ खुद ही करती हूँ, तो फिर दूसरों को कहाँ, एक तरफ इन्होंने कहा, एक तरफ आपने कहा मैं दूसरों को मौका दे रही हूँ,
लाहौल बिला कुव्वत, लाहौल बिला कुव्वत। हाँ। दूसरों को मौका दूंगी, प्लेटफॉर्म दूंगी, बट अब सारा काम मुझे आता है, मैं किसी पे डिपेंड नहीं रहती हूँ। होता है ना जैसे मेरा वो काम रुक गया, वो आएगा तो तभी होगा, मेरा वो काम रुक गया, वो आएगा तभी होगा, मेरा ऐसा कुछ नहीं है।
मतलब डिपेंडेंट नहीं है आप।
कोई डिपेंडेंट नहीं हूँ किसी पे, कोई आए ना आए, मैं अपने काम सारे खुद कर लेती हूँ, मैं किसी पे डिपेंडेंट नहीं हूँ। मैं एडिटिंग भी अपनी खुद कर लेती हूँ, अपना मेरा न्यूज़ चैनल भी है तो उसका शूट भी मैं खुद कर लेती हूँ, एडिटिंग भी खुद कर लेती हूँ, कोई आए ना आए मैं किसी पे डिपेंड नहीं हूँ। तो यही मैं आपको भी मैसेज देना चाहती हूँ कि आप किसी पे डिपेंड ना रहो। जब आप किसी पे डिपेंड रहते हो, जो उम्मीद लगाते हो ना, तो फिर कुछ नहीं कर सकते आप। आपको जो करना है अपने बलबूते पे करना है, ये मैं सबको बोलूँगी।
बिल्कुल। अब अगर आपको देखकर कोई लड़की चाहती हो कि काश मुझे भी मौका मिल जाए, मैं भी इनके साथ काम करूं और मैं भी इनकी तरह मॉडल बनूं, तो उनके लिए कोई मैसेज, चंद लाइनें?
हाँ बिल्कुल, हर लड़की बन सकती है, हर लड़की सुंदर होती है, हर लड़की मॉडल बन सकती है। अपने आप में कभी कोई आपको बोल दे आप ये नहीं कर सकते, आप वो नहीं कर सकते, अपने आप पे कॉन्फिडेंट होना चाहिए, किसी के बोलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। अगर आप में कॉन्फिडेंट है, हर लड़की खूबसूरत होती है, अगर वो अपना मॉडल बनना चाहती है तो वो बन सकती है। किसने कहा कि वो नहीं बन सकती है? अक्सर देखा जाता है लड़कियों को बोला जाता है तू काली है, तू बदसूरत है, तू सुंदर नहीं है, तू क्या मॉडल बनेगी? ना, हर लड़की में एक खूबसूरती है, वो मॉडल बन सकती है। अगर किसी को बनना है तो मेरे से संपर्क करे, मैं उसको अच्छे से तैयार करके अच्छी सी मॉडल बना दूंगी।
मेकअप करके, तैयार करके,
मेकअप करके भी अंदर खूबसूरती होनी चाहिए, शक्ल में कुछ नहीं रखा है।
इंसान का दिल साफ होना।
इंसान का दिल साफ होना चाहिए, चेहरे में कुछ नहीं रखा। यहाँ बड़े सुंदर चेहरे वाले मैंने काले दिल वाले देखे हैं।
बिल्कुल। अब अपकमिंग प्रोजेक्ट क्या है आपका? और एक चीज़ मैं पूछना भूल गया, पहले उस सवाल पे जाता हूँ कि एक प्रोजेक्ट को तैयार करने में कितना वक्त लग जाता है?
देखिए जी, आप पे डिपेंड करता है, ये एक डायरेक्टर पे डिपेंड करता है कि उसमें कितनी काबिलियत है। अगर आप अच्छा काम कर रहे हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा खींच के पंद्रह दिन में प्रोजेक्ट तैयार कर दोगे। मैं तो अपना महीने का काम एक हफ्ते में कंप्लीट कर देती हूँ, महीने का काम। वो आप पे डिपेंड करता है, मेहनत बहुत लगती है। और मैं आपसे यही गुजारिश करना चाहूँगी कि जो आप कहते हैं कि चार मिनट का गाना दे के ये बेकार बना है, आप ये कह सकते हो कि आप इसमें ये चीज़ डालो नेक्स्ट प्रोजेक्ट को। हमें भी पता है, मैं कभी भी अपने काम को अच्छा नहीं बोलती। अगर मैं अपना कोई सॉन्ग करती हूँ ना, मैं उसको ये नहीं बोलती कि बहुत अच्छा हुआ। मैं हमेशा कहती हूँ अपने एडिटर को, अखिल इसमें कोई ना कोई कमी छूट गई है, अगली बार हम उसको करेंगे। और आप उसको दो मिनट के लिए बोल देते हैं बेकार प्रोजेक्ट, और वो जो बेकार प्रोजेक्ट जिसको आप बोलते हो वो बड़ी मेहनत से बनता है। पैरों में छाले पड़ जाते हैं, इतनी हालत ख़राब हो जाती है ना, बारिश हो, धूप हो, गर्मी हो, जहाँ लोग एसी लगा के घर पे सो रहे होते हैं, तो हमें मेहनत करके वो शूट करने पड़ते हैं। और एक लोकेशन पे नहीं, इतनी सारी लोकेशन पे करने पड़ते हैं, पहाड़ियों पे भी चढ़ना पड़ता है। और लोग बोल देते हैं कोई गाना है, ये बेकार गाना है। प्लीज़ ऐसा मत बोलो।
आपको अगर कोई चीज़ उसमें और ऐड करनी है तो आप हमें बता सकते हैं अपने कमेंट में, बट मेरी बात नहीं कर रही, मुझे तो ऐसा कोई कमेंट नहीं आया। मैं जो बाकी और भी तो मेहनत कर रहे हैं ना लोग, मुझे तो आज तक कभी किसी ने ऐसा कमेंट नहीं किया।
बिल्कुल।
हमेशा लोगों का प्यार मिला, तभी तो इतने अच्छे व्यूज़ आते हैं। जो भी टैलेंट है, जिनमें जो भी काम कर रहा है, तो सबको यही बोलो कि आप और अच्छा करो, हम आपके साथ हैं, आपकी सपोर्ट में हैं। तो मैं तो हमेशा सबकी सपोर्ट में रहती हूँ।
बिल्कुल।
मैं तो अपनी जम्मू में इंडस्ट्री बनाना चाहती हूँ और सबसे मिलजुल के रहना चाहती हूँ कि हम सारे भाई बहन मिलके यहाँ पे इंडस्ट्री बनाएं और जिनमें टैलेंट है उनके टैलेंट को हम और प्रमोट करें।
बिल्कुल। अब अपकमिंग प्रोजेक्ट क्या है आपका?
जी, मेरा अपकमिंग प्रोजेक्ट आ रहा है, वो एक सरप्राइज़ ही है सबके लिए। 3 सितंबर को मेरा बर्थडे है और बर्थडे वाले दिन ही वो लॉन्च होगा, क्योंकि आज तक मैंने डायरेक्शन बहुत दी है, मॉडलिंग बहुत की है और मजाक मस्ती में सॉन्ग भी बहुत गाए हैं, बट इस बार सीरियस में मेरा अपना पहला सॉन्ग आ रहा है मेरा, वो सरप्राइज़ है और 3 सितंबर को मिलेंगे जल्दी ही, नया सॉन्ग मेरा लॉन्च होगा, तो आप सब भी आना वहाँ पे। मेरा बर्थडे भी था तो मैंने सोचा क्यों पहला गाना है तो अपने बर्थडे पे ही लॉन्च किया जाए, इसीलिए मैंने बर्थडे वाला दिन चुना।
हमारी तरफ से भी आपको जन्मदिन की एडवांस में बहुत बहुत मुबारकबाद।
ऐसे नहीं चलेगा, आपको आना पड़ेगा वहाँ पे और गिफ्ट लेके आना पड़ेगा। अगर गिफ्ट नहीं लाओगे ना, मैं वैसे भी वो बाहर स्कैनर लगा दूंगी, जो जो गिफ्ट नहीं लाएगा वो गूगल पे कर देगा मेरे को, ठीक है?
भाई, अगर आपने अब जन्मदिन की मुबारकबाद देने जाना है तो गिफ्ट भी साथ लेके जाना पड़ेगा।
अगर गिफ्ट तो गूगल पे कर देना, मैं नंबर डाल दूंगी, कोई बात नहीं।
गूगल पे चल रहा है वैसे आपका?
हाँ, गूगल पे चल रहा है मेरा।
चलो, गूगल पे भी इनका चल रहा है। बर्थडे पे आपको जो है वो गिफ्ट लेके जाना पड़ेगा और 3 सितंबर को इनका एक नया प्रोजेक्ट जो
ये रोज ही लोगों को तंग करती है, आज मैं इनको तंग कर रही हूँ।
वैसे मैम बड़ी सुंदर हैं, इसलिए सुंदर लोग ना बड़े तंग करते हैं लोगों को।
वो तो मैं
और ये कुछ ज़्यादा ही कर रही हैं। लेकिन आपको बता दें कि 3 सितंबर को जो है इनका नेक्स्ट प्रोजेक्ट जो है आ रहा है, आप इंतज़ार करें उस प्रोजेक्ट का। और जिस तरह से आज से पहले इन्हें प्यार देते आ रहे हैं, आज के बाद भी जो है वो इसी तरह से प्यार देते रहें। निशा प्रोडक्शंस था।
जी, निशा प्रोडक्शन था नहीं, अभी भी है। था क्या होता है, था जो होता है ना वो है ही नहीं है दुनिया में। निशा प्रोडक्शन जम्मू है। और आपसे यही शुक्र करना चाहूँगी, हाथ जोड़ के विनती करना चाहूँगी कि जैसे आज तक प्यार देते आए हैं, आगे भी अपना प्यार देते रहें। मजाक मस्ती तो चलती रहती है, बस ऐसे ही आप मुझे अपना प्यार देते रहे। आप लोगों की वजह से ही आज मैं यहाँ बैठी हूँ और बातचीत कर रही हूँ इनसे।
चलें जी, निशा प्रोडक्शंस जम्मू पर जो है इनका अपकमिंग प्रोजेक्ट आने वाला है। 3 सितंबर तक आप भी इंतज़ार कर लें और इनके बर्थडे का भी इंतज़ार कर लें। वो दोनों जो है एक ही डेट पर इन्होंने फिक्स कर लिया है। शायद इन्हें पता थी कि लॉन्चिंग पे बहुत से लोग आएंगे और बर्थडे का गिफ्ट भी साथ साथ दे के जाएंगे, इसीलिए
यही यही मैंने स्कीम लगाई थी। और क्या पता चल गया आपको, सरप्राइज था, खराब कर दिया सारा।
यही यही जो है चीज़ थी। और एक चीज़ बहुत अच्छी बात इन्होंने कही कि किसी के कंटेंट, 4 मिनट के कंटेंट को जो है वो ऐसे जज ना करें, क्योंकि उसके पीछे जो है वो महीनों की मेहनत होती है, सालों की मेहनत होती है, तब जाकर जो है वो 4 या 5 मिनट का कंटेंट बनता है। इस तरह से जज ना करें, हमेशा जो है प्यार देते रहें, ताकि ये लोग भी जो है मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस, अच्छे अच्छे कंटेंट्स जो है वो हमारे लिए लेकर आते रहें। आपकी क्या राय है ज़रूर बताइएगा। ऐसी मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए Enquirer Today. अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त।